श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए कैसे धागा बांधें। आपने बहुत सारे लोगों को सुना होगा कि अपनी मनोकामना जो है हमारी धागा बांध के भी पूर्ण हो सकती है। तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, कैसे बांधें और कहाँ बांधें, क्या आपको नियम रखने हैं, सब जानकारी इसी वीडियो में मिलने वाली है। हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। मन में इस प्रकार की भावना तो रहती है कि हमारी हर प्रकार की मनोकामना पूर्ण हो जाए। बाबा की भक्ति कर रहे हैं, पूर्ण रूप से उनके नाम का स्मरण करते हैं और मन की इच्छा रहती है कि हमारी कोई भी ऐसी मनोकामना के लिए ही हम कार्य कर रहे हैं। अगर मन में इच्छा है तो वो प्रकट भी होती है और उस इच्छा को हम बाबा के आगे ही प्रकट करते हैं क्योंकि वो हमारी सुनते हैं। तो अगर आपके मन में इस प्रकार की इच्छा है कि आपकी कोई मनोकामना है और उसकी पूर्ति के लिए आप कोई धागा बांधना चाहते हो बाबा के श्री चरणों में, या कोई ऐसे तीर्थ पे जाते हो, वहां पर आपको धागा किस प्रकार से बांधना चाहिए ताकि आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाए। ऐसा रहता है कि इच्छा जो है अंदर जो हमारे मन में इच्छा रहती है, अगर हम कोई सिद्ध पीठ पर जा रहे हैं, जैसे कि हम कोई माँ दुर्गा की सिद्ध पीठ पर जा रहे हैं या कहीं भी आप माँ वैष्णो देवी जा रहे हैं, श्री मेहंदीपुर बालाजी जा रहे हैं, सालासर जा रहे हैं, खाटू श्याम जा रहे हैं, तो एक धागा ले लीजिए आप, धागा कोई भी ले लीजिए लेकिन होना सूती चाहिए। और उस धागे को लेकर आपने अपनी मनोकामना, आप कोई भी ऐसा मंत्र का जाप करते हो या कोई भी ऐसे मंत्र का गुणगान करते हो, जो भी आप कोई मंत्र का जाप कर रहे हो, मान लो लगातार कोई भी जाप कर रहे हो, अगर आप पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय का कर रहे हो या माँ के नवार्ण मंत्र का जाप कर रहे हो या कोई भी ऐसे मंत्र का जाप करो जिसका आप कंटिन्यू जाप करते हो, या हनुमान चालीसा का अगर पाठ करते हो तो हनुमान चालीसा का पाठ कर कर भी आप उस धागे के अंदर गांठ मार सकते हो। मन में इच्छा प्रकट करनी है, कोई भी ऐसी मनोकामना की इच्छा जो आपकी पूर्ण हो जाए, उसको लेकर आपने गांठ मारनी है उसके अंदर ऐसे ऊपर की तरफ। आपकी ये इच्छा मन में हो गई, अब वो इच्छा सिर्फ आप जानते हो और श्री बालाजी महाराज जानते हैं और उनके वीर जानते हैं। दूसरी फिर आपने मन में इच्छा प्रकट करके और 11-11 बार मंत्र के जाप करने हैं। वो जो मंत्र का जाप आप कर रहे हो लगातार, उस मंत्र का 11-11 बार जो है आपने जाप करना है। फिर दोबारा फिर मारी, फिर तीसरी बार भी आपने 11 मंत्र का जाप फिर करना है और फिर गांठ मार देनी है। आपने उस मंदिर के द्वार पर या मेन गेट पर जहां भी आपको धागा बांधने की जगह मिले, आपने उस मंत्र की एक माला जप के अगर आप लाइन में लगे हुए हो तो एक माला जप लीजिए, बारह नीमा एक सौ आठ, तो एक माला आप जप सकते हो कोई भी ऐसे मंत्र का। अगर पंचाक्षर कर रहे हो, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, आपका ध्यान आपके इष्ट के प्रति होना चाहिए। जिस भी मंदिर में आप जाते हो उस मंदिर में आप आपके इष्ट की आराधना कीजिए, आपकी मनोकामना को उनके सामने अंदर अंतर मन से, आपके अंदर मन से ही अपनी मनोकामना को मान लीजिए कि हे बाबा, मैं आज इस जगह से आया हूं आपके श्री दर्शनों के लिए। हे बाबा, मेरी ये मनोकामना है, मैं इस मनोकामना के कार्य पूर्ण हेतु इस मालो धागे को बांध रहा हूं, मेरी इच्छा पूर्ण कीजिए हे बालाजी महाराज, हे हनुमान जी महाराज, हे माँ दुर्गा, मेरी इच्छा पूर्ण कीजिए, हे सालासर महाराज, हे श्री खाटू श्याम, मेरी इच्छा को पूर्ण कीजिए। ऐसे आपने अपने इष्ट के प्रति अपनी मनोकामना को अंदर जो है आपने लाना है। अब उसको आपने धागे को गांठ मार दी, तब भी आपने तीन तीन गांठ बांध देनी है। और जो एक माला आप करोगे उसका गुणगान आपने करना है। अगर एक से ज्यादा भी कर सकते हो वो आपकी इच्छा है, दबाव नहीं है, धक्का नहीं है, आपके मन की इच्छा है कि आप जो भी जितनी माला करोगे उतनी ही आपकी मनोकामना का जो कार्य है पूर्ण होगा। लेकिन उस दिन से ये प्रण करना है कि ये जो मैंने मनोकामना के लिए धागा बांधा है, मैं लगातार इस म, इस मनोकामना की कार्य पूर्ण हेतु मैं लगातार एक माला अपने घर में भी डेली करूंगा, चाहे मेरी मनोकामना जितने समय तक पूर्ण हो। अब बाबा की कृपा से 41 डेज का आप टारगेट अपने मन में ले लीजिए, या 21 दिन का ले लीजिए, या 11 दिन का ले लीजिए, आप अपने मन में ले लीजिए कि बाबा मुझे शीघ्रता से परिणाम चाहिए, मानो मेरा कार्य जो है जल्दी पूर्ण हो जाए। आप लगातार मालाओं के जाप बढ़ा देना। अपने घर में आप एक समय नित्य में एक समय ले लीजिए, आपने घी का दीपक का दान करना है, उसके बाद दो मोती चूर के लड्डू आपने भोग में लगा लीजिए हनुमान जी के, और अपने मन में ध्यान कीजिए। बस उस मंत्र की माला का, माला रुद्राक्ष की जो है वो हर मंत्र में चल जाती है। रुद्राक्ष की माला ले लीजिए, या फिर हनुमान जी के मंत्र का जाप करें तो मूंगे की माला भी चल जाएगी, रुद्राक्ष की भी चल जाएगी। तो लगातार आप अपने मंत्र का जाप कीजिए। जाप करते करते मन में किसी भी प्रकार के जो भी ख्याल आ रहे हो उन्हें दूर रखना और अपने इष्ट के श्री चरणों का ध्यान रखना। यकीन मानिए भक्तों, अगर सच्चे मन से आपने इस कार्य को किया तो आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होगी, क्योंकि भगवान तो आपके अंतर के भाव को देखते हैं, आपके अंतर के भाव में क्या चल रहा है, और जो भाव अंदर से चल रहे होंगे वो भगवान तक शब्दों के रूप में अपने आप पहुंच जाएंगे। कहने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि उससे क्या मांगे जो सब कुछ जानी जान है।
जो सब कुछ जानता है, सब कुछ पहचानता है, क्या आपकी स्थिति को वो नहीं जानते? क्या सब कुछ आपको नहीं पहचानते? इस इस प्रकार का ये चमत्कारी जो मैंने आपको ये धागे का टोटका बताया है, इसको करके देखिए, इससे बड़ी से बड़ी इच्छा पूर्ण हो जाती है। अगर आपकी कोई भी इच्छा हो वो पूर्ण हो जाएगी। और फिर उसके बाद आपका जो मन करे कि आप 11 लोगों को भूखे को खाना खिलाना चाहते हो, या किसी जीव का आप मान लो जैसे कि गौशाला में हरा चारा डालना चाहते हो, कुत्ते को बिस्कुट खिलाना चाहते हो, या जो भी आपका दान देने का मन करे वो कीजिए, वो कीजिए आपकी मनोकामना पूर्ण होने के बाद। और श्री बालाजी महाराज का नाम लेकर आपने 10 लोगों को आपने ये वीडियो और प्रचारिक रूप में डाल दीजिए और ये कहिए कि हे बाबा, आपके नाम से ये 10 लोग आपके नाम का इच्छा पूर्ण का धागा बांधेंगे, उनके कार्य भी पूर्ण कर देना। मैं 10 लोगों को ये वीडियो शेयर कर रहा हूं, बाबा कृपा कीजिए। इस वो आपके अंतर्मन में है, हमारी तरफ से दबाव नहीं है। आप कुछ भी मनोकामना लेकर आप अपनी तरफ से कर सकते हो, क्योंकि प्रचार करना बाबा के नाम का हमारा नैतिक फर्ज है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। अगर मैं श्री बालाजी महाराज से यह विनय प्रार्थना करता हूं, अगर आपकी कोई भी मनोकामना है तो वो शीघ्र ही पूर्ण हो। जय बाबा, जय बाबा।